Welcome students. तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में मैंने आपको डेफिनेशन करवाई थी कि infinite series की कन्वर्जेंस का मतलब क्या होता है, कि कैसे हम एक infinite series की कन्वर्जेंस डिफाइन करते हैं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो सबसे पहले ऊपर आई बटन में आपको उस लेक्चर का लिंक मिलेगा, या आप नीचे प्लेलिस्ट में भी उसको ढूंढ सकते हैं। अब उसके बाद हम आज करने वाले हैं अननेसेसरी कंडीशन फॉर कन्वर्जेंस। तो सबसे पहले मैं आपको इसका मतलब समझाता हूँ। इसका मतलब क्या है थ्योरम का। ये थ्योरम कह रही है कि the necessary condition for the convergence of an infinite series is that कि limit of U N is equal to zero. तो देखिए, सबसे पहले हम इसका मतलब समझते हैं। इसका मतलब क्या है कि वो कह रहा है कि अगर हमारे पास कोई भी एक सीरीज़ है समेशन ऑफ यू एन, अगर वो जो सीरीज़ है हमारे पास वो एक कन्वर्जेंट सीरीज़ है, मतलब कि वो किसी पॉइंट पे कन्वर्ज कर रही है, तो जब भी वो कन्वर्ज करेगी तो उसके लिए क्या है कि जब भी सीरीज़ कन्वर्ज करेगी तो जो ये सीरीज़ की एन, जो ये आपकी सीक्वेंस यू एन की एनथ टर्म लिखी हुई है, तो उसको हर हालत में ज़ीरो पे कन्वर्ज करना ही पड़ेगा। तो that means अगर सीरीज़ हमारी यू एन कन्वर्जिज है तो यहाँ से हमारा क्या इम्प्लाइज हो जाएगा कि यू एन सीक्वेंस को ज़ीरो पे कन्वर्ज करना ही पड़ेगा। That means अगर कोई भी सीरीज़ हमारी ये उसकी एनथ टर्म ज़ीरो पे कन्वर्ज नहीं कर रही तो वो सीरीज़ भी आपकी कन्वर्जेंट नहीं होगी। तो that means इस थ्योरम का हम यूज़ किसी भी सीरीज़ को ये प्रूफ करने के लिए कर सकते हैं कि वो कन्वर्ज नहीं कर रही, ठीक है, बट इससे हम ये नहीं बता सकते कि वो सीरीज़ कन्वर्जेंट है। इससे हम ये बता पाएंगे कि वो सीरीज़ कन्वर्ज नहीं करेगी। मैं आपको इस थ्योरम के प्रूफ, जो हम इसका प्रूफ करेंगे उसके बाद एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको इसको समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए ध्यान से, सबसे पहले हम इस रिजल्ट को प्रूफ करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रूफ है, काफ़ी बार ये आपके एग्जाम में आता है। तो देखिए, सबसे पहले हम मान लेते हैं कि लेट कि जो ये सीरीज़ है हमारे पास that is you N, वो एक कन्वर्जेंट है, that is वो कन्वर्जिज है, वो कन्वर्ज कर रही है। तो अगर ये सीरीज़ कन्वर्ज है तो सीरीज़ की कन्वर्जेंट हम किस तरह से डिफाइन करते हैं, by using the partial sum. तो हमको उसका पार्शियल सम डिफाइन करना पड़ेगा। तो हम आगे लिख लेते हैं, let us consider the sequence of पार्शियल सम्स। तो पार्शियल सम्स की सीक्वेंस हम डिफाइन कर लेते हैं, जिसकी एनथ टर्म हम कैसे लिखेंगे कि जो ये हमारी, अ, सी, अ, यू एन दिया हुआ है उसकी फर्स्ट एन टर्म्स की हम क्या कर लेंगे, addition, that is U N. अगर ये सीरीज़ कन्वर्जेंट है तो which implies कि ये एस एन सीक्वेंस कन्वर्ज होगी। तो हम मान लेते हैं कि वो सीक्वेंस आपकी किस पॉइंट पे कन्वर्ज कर रही है, एस पॉइंट पे। अब ध्यान से देखिए, अब मेरे को यू एन के बारे में पता करना है तो एस एन की हेल्प से हम यू एन निकालेंगे। तो ये आप काफ़ी बार भी करते हो इसको, तो हम N minus one term define कर लेते हैं। तो वहाँ से वो क्या हो जाएगा, U one plus U two plus U three, और ये सम अब की बार आपका पहुँच जाएगा एन माइनस वन टर्म्स तक, है ना। तो एक टर्म मैं इसमें और लिख लूँ यहाँ पे, that is U of N minus one plus, अब हम दोनों को माइनस कर देते हैं, that is S N minus S of N minus one, तो हमें क्या मिलेगा, यू एन. तो that means जो U N N H term हमने क्या कर ली, उसको पार्शियल सम्स की टर्म्स में कन्वर्ट कर लिया। अब ध्यान से देखिए, एस एन सीक्वेंस आपकी एस पे कन्वर्ज कर रही है और S of N minus one तो भी कन्वर्जेंट होगी, वो भी एस पे कन्वर्ज कर जाएगी। अगर ये दोनों सीक्वेंस एस पे कन्वर्ज कर रही हैं तो that means S N minus S of N minus one sequence भी कन्वर्जेंट होगी, क्योंकि difference of two convergent sequence हमेशा कन्वर्जेंट होता है, और वो कन्वर्ज किस पे करेगी, S minus S which is equal to zero. ये हमने क्या लिखा हुआ है, ये है हमारा यू एन. तो that means U N series sequence की, अ, जो ये सीक्वेंस है हमारी यू एन, वो उसको ज़ीरो पे कन्वर्ज करना ही पड़ेगा। तो that means अगर ये सीरीज़ आपकी कन्वर्जेंट होगी तो पक्का श्योर होगा कि उसकी एनथ टर्म को ज़ीरो होना ही पड़ेगा। अब इसको मैं आपको काफ़ी एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाऊंगा क्योंकि बहुत बच्चे इसमें मिस्टेक करते हैं। अब स्टूडेंट्स आगे देखिए, मैंने आपके पास यहाँ पे दो सीरीज़ दी हुई हैं। तो देखिए जब भी हम सीरीज़ की कन्वर्जेंस की बात करेंगे तो सबसे पहले हमने, अ, काम क्या करना होता है, उसकी एनथ टर्म निकालनी होती है। ये सीरीज़ पड़ी है ना, तो इसकी हम एनथ टर्म निकालने की कोशिश करते हैं, तो वो क्लियरली हमको दिख रहा है कि इसमें जो यू एन होगा हमारे पास वो क्या होगा, N over N plus one. तो सबसे पहले हमने एनथ टर्म निकाल ली। अब एनथ टर्म निकालनी तो हमने ये चेक करना है कि ये किस पॉइंट पे कन्वर्ज कर भी रही है नहीं कर रही। तो उसके लिए हम इसको ऐसे लिख लेंगे, एन से डिवाइड कर देंगे और ये वन बाई एन सीक्वेंस आपकी ज़ीरो पे कन्वर्ज कर जाएगी, तो नीचे वाली वन पे, तो ओवरऑल जो ये सीक्वेंस आपकी यू एन वो वन पे कन्वर्ज कर जाएगी। That means, अ, जो ये यू एन सीक्वेंस है हमारी वो कन्वर्ज कर रही है वन पे। तो पर अगर ये ज़ीरो पे, ये वन पे कन्वर्ज कर रही है तो that means ये ज़ीरो पे कन्वर्ज नहीं कर रही। अगर ये ज़ीरो पे कन्वर्ज नहीं करेगी तो that means वो कन्वर्जेंट भी नहीं होगी। तो that means ये जो आपके पास सीरीज़ है हम लिखेंगे that is not convergent.
हम इससे सिर्फ यही प्रूफ कर सकते हैं कि कोई सीरीज़ कन्वर्जेंट नहीं है, ठीक है। अब जैसे ये एग्जांपल पड़ी है, तो अगर मैं इसकी एनथ टर्म आपसे पूछूँ तो वो आपके पास आ जाएगी वन बाई एन। अब आप इसकी लिमिट चेक करोगे तो हम सभी को पता है कि जो ये सीक्वेंस होती है हमारे पास वो आपकी ज़ीरो पे कन्वर्ज करती है। अब जब भी ये ज़ीरो पे कन्वर्ज कर गई हमारे पास तो हमेशा हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ रहेंगी। तो सबसे पहले ये हमारे पास कन्वर्जेंट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, that is non convergent. तो अगर उसकी लिमिट ज़ीरो आ गई तो उससे हम कुछ नहीं बोल सकते कि वो कन्वर्जेंट होगी या कन्वर्जेंट नहीं होगी। बट अगर वो ज़ीरो नहीं आई तो हम पक्का श्योर हैं कि वो कन्वर्जेंट नहीं होगी। तो इन दो बातों का आपको ध्यान देना है। अब जैसे कि ये आपकी सीक्वेंस जो लिखी है वन बाई एन, आगे हम इसको प्रूफ करेंगे कि जो इसकी लिमिट है वो ज़ीरो आ रही है, बट जो ये हमारी सीरीज़ होती है वो डाइवर्ज करती है, वो हमारी कन्वर्ज नहीं करती, ठीक है। तो इन काउंटर एग्जांपल्स का और ये सारा कुछ आपको अच्छे से ध्यान में रखना है।